Hello guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास इंग्लिश का चैप्टर सेकेंड lost spring. इसके जो राइटर हैं या ऑथर हैं वो हैं एनीस जंग। एनीस जंग ने ये चैप्टर लिखा है और ये जो आपका चैप्टर है वो है flamingo बुक से। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करती हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके कैरेक्टर्स के बारे में। तो सबसे पहले इसके में जो कैरेक्टर आता है वो है साहिब। इसका पूरा नाम है साहिब आलम, जो कि एक रैग पिकर होता है, यानी कि एक कचरा उठाने वाला होता है। इसका जो पूरा नाम है वो मैंने आपको बता दिया है, Sahib Alam. He is a rag picker in Seemapuri. Seemapuri एक जगह का नाम है जो दिल्ली के पास में है। तो ये क्या है, रैग पिकर है सीमापुरी के अंदर। His family left Bangladesh as their homes had been swept due to flooding. यानी कि जो साहिब और उसकी फैमिली है वो बांग्लादेश में रहते थे, लेकिन बांग्लादेश को उन्होंने छोड़ दिया क्योंकि जो उनके घर है बाढ़ के कारण जो है वो बह गए थे। They came to India from Bangladesh in the hope of finding a good life. अब वो क्या है, बांग्लादेश से इंडिया में आते हैं ताकि क्या है वो अपना अच्छा जीवन जी पाएँ। Sahib lives in Seemapuri, walks on barefoot. अब जो साहिब और उसकी फैमिली है वो इंडिया में आ जाते हैं, फिर सीमापुरी में रहने लगते हैं और जो साहिब है वो वहाँ पे क्या है नंगे पैर ही चलते रहता है क्योंकि उसके पास जूते। हमारा नेक्स्ट कैरेक्टर है मुकेश। अब ये जो आपका चैप्टर है ना वो दो स्टोरीज़ के अंदर बटा हुआ है। एक तो है वो कहानी है साहिब आलम की और जो दूसरी कहानी है वो है मुकेश की। तो पहला कैरेक्टर मैंने आपको बता दिया है, अब हम चलते हैं हमारे दूसरे कैरेक्टर की ओर। अब जो मुकेश है वो क्या है, एक बैंगल मेकर है, यानी कि चूड़ी बनाने वाला है। लीव्स इन फिरोजाबाद। और ये जो मुकेश है वो क्या है, फिरोजाबाद में रहता है। फिरोजाबाद एक जगह है जो कि उत्तर प्रदेश में है। Belongs to a family of a bangle makers. और इनकी जो फैमिली है वो पूरी की पूरी क्या है, बैंगल्स बनाती है, यानी कि उनका खानदानी पेशा है बैंगल्स बनाना। अब आता है हमारा थर्ड मेन कैरेक्टर। जो हमारा थर्ड मेन कैरेक्टर है वो है एनीस जंग। अब ये जो एनीस जंग है ना वो इन्होंने ये लेसन लिखा भी है और ये क्या है इस लेसन को नरेट भी कर रही हैं। अ फेमस स्टोरी राइटर, जो कि एक फेमस स्टोरी राइटर है in this story as a character. और इस स्टोरी में वो क्या है एक कैरेक्टर की तरह हमें दिखाई देती हैं। तो यहाँ से जो आपका चैप्टर है वो शुरू होता है। सबसे पहले हम जो स्टोरी पढ़ने वाले हैं वो है साहिब आलम की। Sometimes I find a rupee in the garbage. अब वो साहिब आलम है वो कहता है कि मुझे है ना कई बार क्या है जो कूड़ा होता है ना उसमें से पैसे मिलते हैं। The author comes across Sahib every morning. अब जो लेखिका होती हैं, हमारी ऑथर होती हैं, वो क्या है साहिब के पास हर सुबह आती हैं। Sahib left his home in Dhaka a long time ago. तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, जो साहिब है वो क्या है बांग्लादेश में रहता था और बांग्लादेश में बाढ़ आने के कारण उन्होंने क्या अपना घर छोड़ दिया था। अब ढाका जो है वो बांग्लादेश की कैपिटल है। तो जो साहिब है बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में रहता था और उसको क्या है बहुत ही टाइम पहले वो साहिब है वो छोड़ चुका था ढाका को और इंडिया में आ चुका था। He is a trying to sponge gold in the heaps of garbage in the neighbourhood.
अब जो साहिब होता है ना, उस कचरे के ढेर में से क्या है, सोना ढूँढने की कोशिश करता है जो उसके नेबरहुड यानी कि उसके घर के पास में होता है। The author ask Sahib why he does that. अब जो ऑथर है वो पूछती हैं कि तुम ये क्या है ऐसे कचरे के ढेर में से सोना ढूँढने की कोशिश क्यों करते हो, या तुम ये जो रैग पिकर का काम क्यों करते हो, वो जो ऑथर है साहिब से पूछती है। Sahib mutters that he has nothing else to do. अब जो साहिब है वो रिप्लाई करते हैं बड़बड़ाते हुए, मतलब बिल्कुल ही धीमी आवाज़ में, कि इसके अलावा उनके पास करने के लिए भी कुछ नहीं है। There is a no school in his neighbourhood. उसका जो नेबरहुड है वहाँ पे कोई भी स्कूल नहीं है। He is a poor and works barefooted. और जो साहिब है वो कहता है कि वो बहुत ही ज़्यादा गरीब है और वो काम भी क्या है नंगे पैर करता है, इसके क्या है पहनने के लिए पैरों में जूते तक या चप्पल तक नहीं है। There are ten thousand other shoeless rag picker like Sahib. अब वहाँ पे क्या है साहिब की तरह ही दस हज़ार और रैग पिकर्स होते हैं जिनके पास पहनने के लिए जूते नहीं हैं। They live in Seemapuri, जो कि सीमापुरी में रहते हैं। On the outer edge of Delhi, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया दिल्ली की बिल्कुल जो बाहर वाली साइड है वहाँ पे है। बना हुआ है सारा मिट्टी मिट्टी का है वो। With the roof of tin and tarpaulin but devoid of sewage. यानी कि वहाँ पे जो छतें हैं वो क्या है टिन और तारपुलिन की बनी हुई होती है, हमारी तरह सीमेंट की छतें वहाँ पे नहीं होती है और वहाँ पे कोई सीवेज भी नहीं है, सीवेज ड्रेनेज या रनिंग वाटर वहाँ पे नहीं है। मतलब बहुत ही ज़्यादा आप समझ सकते हो वहाँ पे गंदगी होगी सीमापुरी के अंदर। They are squatters who came from Bangladesh back in 1971। तो यहाँ पे एक वर्ड आया है स्क्वाटर्स, इसका मतलब होता है अवैध, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जिस जगह पे रह रहा हो वो जगह क्या है उसकी नहीं है वो, और इलीगली उस जगह पे क्या है रह रहा है। तो यानी कि इस तरह से जो साहिब और उसकी फैमिली है वो क्या है स्क्वाटर्स हैं जो कि बांग्लादेश से आए थे 1971 के अंदर। 1971 में जब बांग्लादेश का जो क्राइसिस हुआ था उस वजह से जो है बहुत सारे माइग्रेंट्स इंडिया में आ गए थे, तो तभी क्या है साहिब और उसकी फैमिली भी इंडिया में आए थे। They have lived here for more than 30 years without identity cards or permit. They have right to vote. अब जो साहिब और उसकी फैमिली है वो यहाँ पे क्या है 30 साल से भी ज़्यादा उनको हो चुके हैं यहाँ पे रहते हुए, और उनके पास अभी तक उनकी खुद की आइडेंटिटी कार्ड यहाँ पे नहीं है। उनके पास है तो सिर्फ एक वोटर कार्ड, यानी कि वो क्या है वोट दे सकते हैं और उनका कोई भी जो पहचान पत्र हम कह सकते हैं वो यहाँ पे नहीं है। With ration card they get grains. अब उनके पास क्या है सिर्फ एक तो वोट देने का अधिकार है, दूसरा उनके पास राशन कार्ड है जिससे उनको क्या है अनाज मिल सकता है। Food is more important for survival than identity. अब उनका मानना है कि जो खाना है वो ज़्यादा ज़रूरी है बजाय कि आइडेंटिटी के, और ये बात सही भी है। Wherever they find food they pitch their tents that became transit home. अब उन्हें जहाँ भी खाना मिलता वहाँ पे जो अपना तंबू है वो वहाँ पे लगा देते और वो तंबू है उनके लिए उनका एक ट्रांजिट होम बन जाता। Children grow up in them and become partners in survival.
अब जो बच्चे थे वो वहीं पर ही बड़े होते और एक दूसरे के क्या है भागीदार बन जाते। In Seemapuri survival means rag picking. अब सीमापुरी में रहने का मतलब था कि वहाँ पे कचरा उठाना। Through the years rag picking has acquired the proportion of a fine art. Garbage to them is gold. It is a their daily bread and a roof over their heads. यानी कि अब जो कचरा उठाना है वो उनके लिए क्या है, एक कला बन चुका है। और अब जो कूड़ा है उनको क्या एक सोने की, और अब ये जो रैग पिकिंग है इसी की वजह से उनकी क्या है जो डेली ब्रेड है यानी कि उनका डेली जो पेट है वो भर जाता है और इस रैग पिकिंग की वजह से ही आज उनके सिर पर छत है। Sometimes Sahib finds a rupee or even a ten rupee note in the garbage heap. अब कई बार क्या होता है ना, साहिब को एक रुपये या क्या है दस रुपये भी मिल जाते हैं उस गार्बेज के ढेर के अंदर। Then there is a hope of finding more. अब उनको क्या है एक या दस रुपये के बीच कुछ मिल जाता है तो अब उनके मन में है और इच्छा बढ़ जाती है कि अब तुम्हें क्या है और ज़्यादा इसमें से कुछ मिल सकता है। Garbage has a meaning different from what it means to their parents. यानी कि जो गार्बेज है उसका मतलब बच्चों के लिए कुछ और था और उनके पेरेंट्स है उसके लिए कुछ और था। For children it is a wrapped in wonder, for the elder it is the means of survival. यानी कि बच्चों के लिए इसका मतलब था कि ये क्या है, एक लपेटा हुआ खजाना है, यानी कि वो इसमें से जब भी, भी कुछ ढूंढेंगे तो उनको क्या है कभी ना कभी कोई ना कोई नई चीज़ मिलेगी। और उनके पेरेंट्स के लिए गार्बेज का मतलब था मीन्स ऑफ सर्वाइवल, यानी कि उनके जीने का तरीका, यानी कि वो गार्बेज की वजह से ही जो आज अपनी ज़िंदगी है वो जी पा रहे। अब यहाँ पे कुछ दिनों या कुछ महीनों के बाद की बात हो रही है, जैसे एक सीरियल के अंदर कुछ दिनों या छः महीने बाद का ऐसे दिखा देते हैं ना, तो इसी तरह इस कहानी में भी क्या एक लीप आ जाता है। One winter morning the author find Sahib standing by the fenced gate of a neighbourhood. अब एक सर्दी की सुबह जो ऑथर है वो देखता है कि साहिब है वो खड़ा हुआ है उसके नेबरहुड वाले जो क्लब है उसके गेट के पास। यहाँ पे फेंस गेट जो है ना उसकी इमेज आप लोग देख सकते हैं। इस तरह के गेट को हम लोग फेंस्ड गेट बोलते हैं। He is watching two young man playing tennis. अब वो देख रहा होता है कि जो दो आदमी हैं वो क्या है टेनिस खेल रही हैं। They are dressed in white और उन्होंने वाइट कलर के कपड़े पहने हुए हैं। Sahib likes the game but he is content to watch it standing behind the fence. अब ये जो टेनिस का गेम है वो साहिब को बहुत ही अच्छा लग रहा है, लेकिन जो साहिब है वो अंदर नहीं जा रहा है और जो फेंसेज है उनके पीछे रहकर ये गेम देख रहा है। Sahib is wearing discarded tennis shoe that look strange over his discoloured shirt and shorts.
जो साहिब है उसने किसी गरीब बच्चे के फेंके हुए जूते हैं वो पहन रखे हैं और ये जूते हैं वो टेनिस शूज़ हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अजीब लग रहे हैं उसकी जो फीकी शर्ट है उसके साथ और जो उसकी शॉर्ट्स है उसके साथ। For one who has walked barefoot even shoes with a hole is a dream come true. अब एक ऐसा आदमी जो हमेशा क्या है नंगे पैर ही रहता है, उसके लिए क्या है ऐसे जूते जिनके अंदर एक होल हो, जिनके अंदर एक क्या है सुराग हो, वो भी उसके लिए जूते क्या है एक सपने के सच होने जैसा उसको लगता है। यानी कि साहिब के जूतों में एक होल भी, फिर भी वो उन जूतों को पहनकर बहुत ही ज़्यादा खुश था। But tennis is out of his reach. अब ये जो टेनिस का गेम है वो क्या है इसकी पहुंच से ही बाहर है, वो कभी भी इस गेम को खेल नहीं सकता। अब वो थोड़े दिन बाद की और बात बताता है। This morning Sahib is on his way to the milk booth. यानी कि इस सुबह जो साहिब है वो क्या है मिल्क बूथ की ओर जा रहा था। मिल्क बूथ से हम यहाँ पे समझ सकते हैं यहाँ पे कोई मिल्क की शॉप होगी या फिर वो डेयरी टाइप कुछ सिस्टम हो सकता है। In his hand is a steel canister. अब उसके हाथ में क्या है एक स्टील की केटली होती है, जो चाय की केटली होती है ना, वो उसके हाथ में होती है। He works in a tea stall. और अब वो क्या है एक टी स्टॉल के अंदर काम कर रहा होता है, यानी कि एक चाय की दुकान के ऊपर वो काम। He is paid eight hundred rupees and all his meals. अब साहिब को क्या है आठ सौ रुपये दिए जाते हैं और क्या है सारा का सारा जो खाना होता है वो उस दुकान वाले की ओर से ही होता है। Sahib is no longer his master. यानी कि साहिब अब खुद का मालिक नहीं रहा है। मास्टर का मतलब होता है मालिक। His face has a lost the carefree. यानी कि पहले उसके फेस पे रहता था कि इसको कोई भी चीज़ की टेंशन नहीं है, अब जो इसके चेहरे पे ये केयर फ्री वाला लुक नहीं दिख रहा था। He doesn't seem happy working at the tea stall. अब उसके चेहरे से लग रहा था कि अब वो यहाँ पे टी स्टॉल पे काम करके खुश नहीं है। तो यहीं पे जो आपका फर्स्ट पार्ट है वो ख़त्म हो जाता है, एंड हो जाता है। तो मैं अब आपको बता देती हूँ कि हमने फर्स्ट पार्ट से क्या सीखा। तो हमने फर्स्ट पार्ट से यही सीखा कि कैसे जो गरीब बच्चे हैं उनके माँ बाप उनको पढ़ा नहीं पाते हैं और उसी वजह से जो उनकी फ्रीडम है वो उनसे छिन जाती है और उनको ना चाहते हुए भी वो काम करना पड़ता है जो वो कभी नहीं करना चाहते। जैसे कि जो साहिब आलम है वो टी स्टॉल पे काम करके खुश नहीं है, लेकिन उसको अपना गुजारा करने के लिए अपनी जो विशेज़ हैं उनको दबाना पड़ा और उस पर काम करना पड़ा टी स्टॉल पे। तो अब हमारा आता है इस चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट जिसका नाम है I want to drive, यानी कि मैं कार चलाना चाहता हूँ। The author comes across Mukesh in Firozabad. अब जो ऑथर हैं वो आती हैं मुकेश के पास फिरोज़ाबाद में। अब जो फिरोज़ाबाद है वो उत्तर प्रदेश में है और क्वेश्चन ये आता है कि फिरोज़ाबाद किसके लिए फेमस है। तो मैं आपको बता दूँ कि, कि जो फिरोज़ाबाद है वो चूड़ियाँ बनाने के लिए फेमस है। His family is engage in bangle making. अब जो मुकेश का परिवार है वो क्या है बैंगल बनाने में लगा हुआ था। But Mukesh insist of being his own master. लेकिन मुकेश क्या ये चूड़ियाँ बनाना नहीं चाहता था, वो अपना खुद का मास्टर मतलब वो खुद का मालिक खुद बनना चाहता था, ना कि ये चूड़ियाँ बनाना चाहता था। I will be a motor mechanic, he announces. I will learn to drive a car, he says. अब जो मुकेश है वो बोलता है कि मुझे क्या एक मोटर मैकेनिक बनना है और वो सीखना चाहता है कि कार कैसे चलाई जाती है। तो ये सब वो मुकेश कहता है। Firozabad is famous for its bangles. जैसे कि मैंने आपको कहा कि जो फिरोज़ाबाद है वो चूड़ियों के लिए मशहूर है। Every other family in Firozabad is engaged in making bangles. यानी कि हर जो दूसरी फैमिली है वो फिरोज़ाबाद में सभी के सभी क्या है चूड़ियों का ही काम करते हैं, चूड़ियाँ बनाने का ही काम करते हैं। Families have spent generation working around furnaces. Firozabad में क्या है, जो फैमिली है उनकी जो जनरेशन है, यानी कि ये काम दादा ने किया वही पोते ने किया, तो वो क्या है ऐसे ही जो जनरेशन की जनरेशन है वो क्या है चूड़ियाँ बनाना, working around furnaces, welding glass, making bangles for women. यहाँ पे एक वर्ड आया है फर्नेंसेस, इसका मतलब होता है कि ये एक भट्टी होती है जिसमें क्या है जो ग्लास है वो पिघलाया जाता है और फिर उससे क्या है चूड़ियाँ बनाई जाती हैं। तो वहाँ पे जो फैमिली है वो क्या है फर्नेंसेस के आसपास काम करती रहती है, ग्लास को पिघलाती है और फिर क्या है वुमेन के लिए चूड़ियाँ बनाती हैं। None of them know that it is illegal for children like Mukesh to work in the glass furnaces with high temperatures. यानी कि वहाँ पर कोई नहीं जानता कि मुकेश जैसे बच्चों से वहाँ पे इन फर्नेंसेस यानी कि इन ग्लास की भट्टियों पे काम करवाना इलीगल है, गैर कानूनी है। In dingy cells without air and light, यानी कि वहाँ पे क्या है बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है और वहाँ पे ना ही तो कोई हवा होती है और ना ही कोई लाइट होती है, तो ये सब करवाना वहाँ पे क्या है गैर कानूनी है। They slog their daylight hours, और वो जो बच्चे हैं वो अपना क्या है पूरा दिन है वो ख़राब कर देते हैं इसी काम में। Often losing the brightness of their eyes, और तो और उनकी जो आंखों की रोशनी है वो भी क्या है कम होती जाती है, क्योंकि जो लोग चूड़ियाँ बनाते हैं ना उनको एक पॉइंट पे फोकस करना होता है और इस फोकस करने की वजह से जो आइज़ की ब्राइटनेस है वो, वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है। If the law is enforced it could be get Mukesh and twenty thousand children out of the hot furnaces. अगर वहाँ पे ये कानून लागू हो जाता है, मतलब कानून तो है कि बच्चे काम नहीं कर सकते, लेकिन वहाँ पे क्या है वो लोग वहाँ पे नहीं मानते हैं। अगर वहाँ पे लोग ये कानून मानने लग जाएं तो मुकेश और उसके जैसे बीस हज़ार जो बच्चे हैं उन हॉट फर्नेंसेस से बाहर आ जाएंगे, उन धक्के से जो चूड़ियों का उनसे काम कराया जाता है उससे वो क्या है बाहर आ जाएंगे। They walk down stinking lanes choked with garbage, यानी कि वो उन गलियों में रहते हैं जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कूड़ा करकट है। Past homes that remain hovels with crumbling wall, wobbly doors and no windows. यानी कि वो लोग ऐसे घरों में रहते हैं जहाँ पे रहने लायक कुछ है ही नहीं, यानी कि वो घर बहुत ही ज़्यादा गंदे हैं और जहाँ पे जो ढहने वाली हैं वो दीवारें हैं और डगमगाते हुए वहाँ पे दरवाजे हैं और उन घरों में कोई खिड़की भी नहीं है।
Humans and animal coexist there, यानी कि वहाँ पर इंसान और जानवर रहते हैं। They enter a half built shack. और जो मुकेश और उसका परिवार है वो क्या है, आधी बनी हुई झोंपड़ी में घुस जाते हैं। One part of it thatched with dead grass, यानी कि उस झोपड़ी का जो एक हिस्सा है वो क्या है, मरी हुई घास से भरा हुआ है, यानी कि बिल्कुल ही रूखी सूखी घास से भरा हुआ है। A feral young woman is cooking evening meal over a firewood stove. और एक कमज़ोर औरत चूल्हे पर शाम का खाना बना रही थी। She is the wife of Mukesh elder brother and already in charge of three man her husband. यानी कि जो औरत खाना बना रही थी वो मुकेश के बड़े भाई की पत्नी थी और उस औरत पे क्या है, तीन आदमियों की जिम्मेदारी थी, एक मुकेश, एक उसका भाई और एक उसके father. The father is a poor bangle maker. अब जो मुकेश के पापा थे वो भी क्या थे, एक गरीब बैंगल मेकर थे, यानी कि गरीब चूड़ी बनाने वाले थे। Despite long years of hard labour, first as a tailor and then as a bangle maker, he has failed to renovate a house and send his two sons to school. यानी कि बहुत सारा हार्डवर्क करने के बावजूद भी जो मुकेश के फादर थे वो पहले तो टेलर थे, उसके बाद में जो है वो चूड़ी बनाने वाले बन गए थे, लेकिन फिर भी वो अपने घर को क्या है रेनोवेट नहीं कर पाए थे और ना ही अपने दोनों बेटों को क्या है स्कूल भेज पाए थे, इतनी कड़ी मेहनत करने के बाद भी। All he has managed to do is teach them what he knows, the art of making bangles. बस वो इतना कर पाए थे कि जो वो जानते हैं वही उन्होंने क्या है अपने बेटों को सिखा दिया था। वो क्या जानते थे, वो जानते थे चूड़ी बनाना, तो वही क्या है बस अपने बेटों को सिखा पाए थे, उसके अलावा वो कुछ नहीं कर पाए थे। Savita, a young girl in a drab pink dress, sits alongside an elderly woman. यानी कि सविता नाम की एक जो बच्ची है वो बूढ़ी औरत के पास में बैठी थी। She is soldering pieces of glass. वो क्या है कांच के टुकड़ों को जोड़ रही थी। Her hands move mechanically like the tongs of a machine. यानी कि उसके हाथ बहुत ज़्यादा तेज चल रहे थे एक मशीन की तरह। Perhaps she does not know the sanctity of the bangle. यानी कि जो वो बच्ची है सविता, जो चूड़ियाँ बनाने में मदद कर रही है, शायद वो इन चूड़ियों बनाने की जो पवित्रता है वो नहीं जानती। The old woman beside her has not enjoyed even one full meal in her entire lifetime. यानी कि जो इसके बगल में जो बूढ़ी औरत बैठी है उसने क्या है अपनी पूरी ज़िंदगी में पूरा खाना कभी क्या है इंजॉय ही नहीं किया, यानी उसका कभी पूरा खाना मिला ही नहीं। Her husband is an old man with flowing beard. यानी कि जो बूढ़ी औरत है उसका पति जो है वो एक बूढ़ा आदमी है, ऑब्वियसली बूढ़ा आदमी ही होगा, और उसकी क्या है फ्लोइंग बियर्ड है, यानी कि एक बहती हुई दाढ़ी है। He knows nothing except bangles. He has made a house for the family to live in. He has a roof over his head. अब जो बूढ़ा आदमी है वो क्या है बैंगल्स यानी कि चूड़ियों के अलावा कुछ नहीं जानता, और उसने अपनी फैमिली के रहने के लिए एक घर भी बनाया है, यानी कि अब उनके सिर के ऊपर छत है।
Little has moved with time in Firozabad. अब जो ऑथर हैं वो थोड़े टाइम के बाद की बात बताती हैं कि समय के साथ जो फिरोज़ाबाद में चीज़ें हैं वो बदल चुकी थी। Families do not have enough to eat. अब जो वहाँ पे परिवार हैं उनको क्या है, भरपेट खाना भी नहीं मिल रहा था। They do not have money to do anything except carry on the business of making bangles. यानी कि उनके पास चूड़ी बनाने का धंधा करने के सिवाय और कुछ करने के लिए पैसे ही नहीं थे। The young man echo the lament of their elders. यानी कि जो जवान लोग हैं वो बार बार यही कहते रहते हैं कि जो उनसे बड़े हैं या जो उनके पेरेंट्स हैं उन्होंने भी यही दुख सहा था और अब भी वो भी क्या है यही दुख सह रही हैं। They have fallen into the vicious circle of middle man who trap their fathers and forefathers. यानी कि जो बैंगल मेकर हैं उनके जो फादर और फोर फादर हैं, यानी कि उनके जो पूर्वज हैं, उनको जो बिचौली होते हैं, जो मिडल मैन होते हैं, उन्होंने पूरी तरह से उनको क्या है अपने जाल के अंदर फंसा लिया है।
Years
Years of mind numbing toil have killed all initiatives and the ability to dream. यानी कि इतने सालों से उनका जो दिमाग है वो बिल्कुल सुन ही हो चुका है और अब वो सोचते भी नहीं कि हमें कुछ नया कदम उठाना चाहिए या हमें इस बैंगल मेकिंग को छोड़ के कुछ नया काम शुरू करना चाहिए। तो अब उनमें क्या है इतनी ताकत नहीं बची है कि वो अपने सपने देख पाएँ। They are unwilling to get organised into a cooperative. यानी कि वो लोग क्या है अब खुद का कोई बिजनेस नहीं बनाना चाहते या वो खुद की कोई कोऑपरेटिव नहीं बनाना चाहते जिससे वो अपना सामान खुद बेच सकें। They fear that they will be hold up by the police, beaten and dragged to jail for doing something illegal. अब वो ये ऐसा इसलिए नहीं करना चाहते क्योंकि उन्हें डर है कि जो पुलिस है उनको वो घसीटेगी, पीटेगी और फिर क्या है कोई भी अवैध काम करने के लिए उनको क्या है सीधा जेल में डाल देगी। There is no leader among them. यानी कि उनमें से कोई भी लीडर नहीं है। No one help them to see things differently. और कोई भी उनमें से ऐसा नहीं है जो उनकी मदद कर सके चीज़ों को एक अलग तरीके से देखने के लिए। All of them appear tired. अब वो सभी के सभी क्या एकदम थके हुए लग रहे हैं। They talk of poverty, apathy, greed and injustice. यानी कि वहाँ के लोग हमेशा क्या है चार ही चीज़ों पे उनकी बात है वो घूमती रहती है। गरीबी, जो वो उदास रहते हैं वो, लालच और जो उनके साथ अन्याय हो रहा है वो। Two distinct worlds are visible. One, families caught in poverty and burdened with the stigma of caste in which they are born. The other, a vicious circle of moneylender, the middleman, the policeman, the keepers of law and politicians. यानी कि हमें यहाँ पर दो तरह की दुनिया दिखाई देती है। एक तो ऐसी फैमिलीज जो क्या है गरीबी में दबी हुई है और उनके जो बच्चे हैं वो क्या है जो कास्ट का स्टिग्मा है, यानी कि जो कास्ट सिस्टम है उसी में क्या है अड़े हुए हैं, फंसे हुए हैं और उनके लिए ये कास्ट सिस्टम एक दलदल की तरह हो गया है जो इससे कभी बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। तो फर्स्ट वर्ल्ड था इन गरीब लोगों का और दूसरे वर्ल्ड के बारे में जिसे कहा गया है वो है money lenders, middle man, policeman, keepers of law और जो जितने भी पॉलिटिशियंस हैं वो सब।
Together they have imposed the baggage on the child that he can not put it down. अब इन दोनों वर्ल्ड ने क्या है, मिलकर बच्चों पे इतना बोझ डाल दिया है कि वो खुद कुछ सोच ही नहीं पाता। He accepts it's naturally as his father. अब वो क्या है, नेचुरली ये समझ लेता है कि भाई तुम्हारी ज़िंदगी तो यही है, तुम इससे बाहर कुछ कर नहीं सकते, जो बच्चा होता है वो। To do anything else would mean to dare. अब वो अगर कुछ और करना भी चाहे तो उसमें इतनी हिम्मत नहीं होती।
And
Daring is not part of his growing up. और जो साहस है, हिम्मत है, वो क्या है, उसके लाइफ का बड़े होने का हिस्सा ही नहीं है। The author is cheered when she senses a flash of it in Mukesh who wants to be a motor mechanic. जो लेखिका है वो खुश हो जाती है, वो मुकेश के चेहरे पे जो एक चमक का एहसास है वो देखती है कि वो सच में मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। तो अब मैं बता देती हूँ इस स्टोरी से हमने क्या सीखा। तो इस स्टोरी से हमने सीखा कि कैसे जो बच्चे होते हैं, गरीब बच्चे होते हैं, वो क्या है कास्ट सिस्टम में फंसे हुए होते हैं और उनके पास कोई भी एजुकेशन नहीं होती है। तो इसी के साथ ये जो आपका चैप्टर है वो ख़त्म हो जाता है। तो इसी तरह से और चैप्टर्स की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी।